सब्सक्राइब कीजिए Dhyeya IAS चैनल को और बेल आइकन को दबाइए लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले देखने के लिए।
नमस्कार, मैं सुनील वर्मा Dhyeya IAS टीम की ओर से आपका स्वागत करता हूं Dhyeya TV पर। हम बात करेंगे डेली कर्रेंट अफेयर्स के अपने प्रोग्राम पर, जैसा कि हम प्रतिदिन करते आए हैं। आज के वीडियो में मैं तीन टॉपिक डिस्कस कर रहा हूं। पहला जो टॉपिक है इसमें हम बात करेंगे सपनों के शहर NEOM और द लाइन के विषय में। समझने का प्रयास करेंगे कि NEOM और द लाइन को सपनों का शहर क्यों कहा जा रहा है। दरअसल यहाँ जो घोषणा की गई है उसके अनुसार यह जब शहर बनकर तैयार होंगे तो उनका जो पूरा स्ट्रक्चर होगा वह वास्तव में किसी सपने के शहर जैसा ही होगा। तो समझेंगे इन शहरों की क्या-क्या विशेषता है, कहां पर यह बनने जा रहा है। वहीं जो दूसरी खबर है उसमें हम बात करेंगे सैंड बोआ जीव के विषय में, समझेंगे ये जीव क्या है, क्यों खास है और क्यों अभी चर्चा में बना हुआ है। वहीं जो तीसरी खबर है उसमें हम बात करेंगे पासपोर्ट के विषय में और एक रिपोर्ट का जिक्र करेंगे जिसने पासपोर्ट के आधार पर देशों को रैंकिंग या सूची प्रदान की है। समझेंगे कि आखिर किस देश का पासपोर्ट कितना मजबूत माना गया है और उसके पीछे क्या कारण है। आइए इन्हीं तीनों खबरों को एक एक करके विश्लेषित करते हैं। जो दो शहर हैं NEOM और द लाइन, यह बनने जा रहे हैं सऊदी अरबिया में, और जो हमारा पूरा टॉपिक होगा वो सऊदी अरबिया से ही जुड़ा होगा पहला। इसलिए थोड़ा सा सऊदी अरबिया के विषय में पहले हम बेसिक चीजों को जान लेते हैं, उसके बाद इन शहरों पर हम बात करेंगे। आप देखिए यहां पर आपको दिखाया गया है सऊदी अरबिया। सऊदी अरबिया को अगर आप देख रहे हैं तो इसको काफी जो है कि इसकी जो लोकेशन है काफी महत्वपूर्ण है। यहां पर देखिए, यहां पर है आपका लाल सागर, और आपको पता है लाल सागर और यह भूमध्य सागर को स्वेज कैनाल अर्थात स्वेज नहर जोड़ती है। इस तरह से यह जो देश है एशिया के साथ साथ एक तरह से अफ्रीका महाद्वीप और स्वेज कैनाल होते हुए यूरोप से भी जुड़ जाता है। अब जो सऊदी अरबिया के आप लोकेशन देख रहे हैं तो यहाँ पर जो देश है इनके विषय में आपको एक खासियत पता है कि इनकी अर्थव्यवस्था का एक जो प्रमुख आधार है वह है तेल की उपलब्धता। अर्थात जो यहाँ पर कच्चे तेल का उत्पादन होता है उसका व्यापार करके क्या करते हैं, अपनी अर्थव्यवस्था को आगे बढ़ाते हैं। लेकिन आपको पता है कि जो तेल है, कच्चा तेल प्राप्त होता है वह एक जीवाश्म ईंधन है और वह हमेशा नहीं रह सकता। हर देश के पास कुछ लिमिटेड जो है कि भंडार है और वह समाप्त होंगे। वह समाप्त हो उससे पहले ही क्या किया है, सऊदी अरबिया ने एक काफी बड़ा प्लान प्रस्तुत किया है और उन्हीं प्लान का हिस्सा है यह दोनों शहर। अभी जो सऊदी अरबिया देख रहे हैं इसके विषय में कुछ देशों का भी जिक्र आएगा, उसको भी आप देख लीजिए। यहाँ पर अगर पश्चिम में देखेंगे तो आपको एक स-, जो है कि देश दिखाई देगा जिसका नाम है जॉर्डन, और यहाँ पर जॉर्डन के पास से आपको पता है कि यह देखिए एक सिनाई प्रायद्वीप है, इसका नाम आपने सुना होगा, ये देखिए सिनाई प्रायद्वीप। तो जॉर्डन के पास ही सऊदी अरबिया के पश्चिम में एक शहर बसाया जाएगा जिसका नाम है NEOM, और इसकी लोकेशन आप यहाँ पर देख सकते हैं। अब जब आप इसकी लोकेशन देख रहे हैं तो आपको पता है कि सऊदी अरबिया का जो जियोपॉलिटिक्स है इसका कई देशों के साथ तनाव है। इसमें से पहला जो सबसे प्रमुख देश है वह है ईरान। वहीं पर आपको पता है यहाँ पर क्या है, इजराइल है, और ये जो इजराइल की लोकेशन है यह अपने आप में काफ़ी महत्वपूर्ण है, क्योंकि इजराइल जो अपना अस्तित्व बनाए रखना चाहता है उसमें कई बार यहाँ के जो मुस्लिम देश हैं उनसे उसको संघर्ष करना पड़ा है। लेकिन यहाँ पर जब नया एक शहर बनेगा जिसका नाम है NEOM, वह क्या है, इजराइल के काफ़ी करीब है। तो इजराइल में भी यह डर हो सकता है, हो सकता है कि सऊदी अरबिया भविष्य में जाकर इसका प्रयोग हमारे ही अगेंस्ट में ना करे। लेकिन आपकी जानकारी के लिए यहां पर बता दूं कि सऊदी अरबिया और इजराइल का सबसे अच्छा जो मित्र है वह है अमेरिका। आपने डोनाल्ड ट्रंप के कार्यकाल में इसको अच्छी तरीके से देखा था। ये जो टॉपिक है काफी इंटरेस्टिंग होने वाला है, आइए थोड़ा इसको हम समझते हैं। अब देखिए, जैसा कि हमने कहा कि यहाँ पर ये जो शहर है इसका निर्माण किया जाएगा NEOM, और यहाँ पे एक नया शहर बसाया जाएगा। सपनों का शहर क्यों कह रहा है, मैं उस पर आऊंगा। लेकिन हाल ही में क्या हुआ है, घोषणा की गई। ये देखिए जो सऊदी अरबिया को आपने मैप देखा, यहाँ पर भी देखिए सऊदी अरबिया का यहाँ पर भी मैप दिखाया गया है, और इसी में हाल ही में उन, जो है कि घोषणा की गई है मोहम्मद बिन सलमान के द्वारा। उन्होंने कहा कि देखो ये हमारा जो सऊदी अरबिया है तो यहाँ पर हम क्या करना है, NEOM शहर बना रहे हैं, जिसको NEOM को हमने दिखाया था, फिर से देख लीजिए एकदम बिल्कुल पश्चिम में। इन्होंने कहा कि जो NEOM शहर है इसको हम जोड़ देंगे, और जोड़ने के लिए उन्होंने कहा एक सीधी हम रेखा खींच देंगे, और इसी जो रेखा है देखिए एकदम लाइन के रूप में खींची गई है, और यही एक एकदम सरल रेखा में एक शहर बसेगा जिसका नाम होगा the line. अर्थात दो शहरों का हमें समझना है यहाँ पर NEOM, और इस लाइन के किनारे एक सीधी रेखा में जो है कि एक शहर बसाया जाएगा जिसका नाम है the line. I hope आप सभी चीजों को समझ चुके होंगे। यह जो शहर बसने वाला है NEOM, उसका एक प्रतिरूप है, एक इमेज है, लेकिन यह इससे भी काफी अद्भुत होगा। जी हाँ, इससे भी काफी अद्भुत होगा, इसीलिए कहा जा रहा है कि यह जो है कि एक सपनों का शहर। ये जो प्लान है देखिए कुछ इस रूप में है, आप देख सकते हैं कि यह जो शहर है कुछ इस रूप में बसाया जाएगा। हालांकि अभी भी पब्लिक के लिए उसको नहीं खोला गया है, कुछ यहाँ पर निर्माण कार्य चालू हो गया है, ऑफिशियल मीटिंग होती है, लेकिन पब्लिक के लिए इसको नहीं खोला गया। आइए टेक्स्ट पर अब हम बात करते हैं, टेक्स्ट के माध्यम से इसको हम समझने का प्रयास करते हैं। सऊदी अरब मध्य पूर्व में स्थित एक महत्वपूर्ण देश है और ये विश्व के अग्रणी तेल उत्पादक देशों में से एक है।
सऊदी अरब के पश्चिम में लाल सागर, दक्षिण की ओर ओमान और यमन है, वहीं उत्तर में इराक और जॉर्डन की सीमा लगती है। मध्य पूर्व का ये जो देश है न सिर्फ तेल और गैस उत्पादन के लिए महत्वपूर्ण स्थान रखता है, बल्कि इसका धार्मिक महत्व भी काफी ज्यादा है। आपको पता है कि इस्लाम धर्म के जो प्रवर्तक मोहम्मद साहब थे उनका जन्म यहीं हुआ था और यहाँ पर जो दो पवित्र स्थल हैं उनका नाम है मक्का और मदीना, यहीं पर हैं, जिसके कारण हर साल यहाँ पर लाखों जो है कि यात्री आते हैं, अर्थात धार्मिक महत्व भी ज़्यादा। यहाँ की जो राजधानी है वह है रियाद और सऊदी अरब की जो वर्तमान अर्थव्यवस्था है वह उस अर्थव्यवस्था में लगभग 90% का जो योगदान है वह तेल का है। वर्ष 2020 के आंकड़ों के अनुसार यहाँ की जो जीडीपी का आकार है वह लगभग 680 बिलियन डॉलर का है। और ओपेक जो कि तेल उत्पादक देशों का एक समूह है, तो ओपेक की जो वार्षिक बुलेटिन 2019 के अनुसार दुनिया के कुल अनुमानित तेल भंडार का 82% तेल जो है कि ओपेक देशों के पास है। आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताइए कि ओपेक में कितने देश इस समय शामिल हैं। ध्यान दीजिएगा, मैंने कहा कि दुनिया में जितना भी अनुमानित तेल है उसका 82% सिर्फ और सिर्फ ओपेक देशों के पास है। और यह जो ओपेक देश है इसमें एक महत्वपूर्ण देश है जिसका नाम है सऊदी अरेबिया, और ये जो 82% है इस 82% का लगभग 22.4% का भंडार अकेले सिर्फ एक देश के पास है जिसका नाम है सऊदी अरेबिया। वर्ष 2019 की रिपोर्ट के अनुसार अमेरिका वैश्विक तेल उत्पादन में लगभग 16.2% का योगदान देता है। ध्यान दीजिएगा यहाँ पे अमेरिका, सॉरी सऊदी अरबिया नहीं, अमेरिका जो है कि वैश्विक तेल उत्पादन में 16.2% का योगदान देकर पहले स्थान पर है और 13% के योगदान के साथ, वैश्विक योगदान के साथ सऊदी अरबिया सेकंड स्थान पर है और 12.1% की हिस्सेदारी के साथ रूस तीसरे स्थान पर है। यहाँ पर हमने ये समझा कि जो तेल का पूरा गुणा गणित होता है उसमें सऊदी अरबिया का रोल जो है काफी महत्वपूर्ण है। न सिर्फ भंडार ज्यादा है बल्कि यहाँ पर उत्पादन भी ज्यादा होता है। वर्ष 2015 में ओपेक को दी गई जानकारी के अनुसार सऊदी अरब ने बताया कि उसके पास जो तेल का अनुमानित भंडार है वह इतना है, 266 अरब बैरल्स है। तो ध्यान दीजिएगा 266 अरब बैरल्स जो है कि यहाँ पर अनुमानित भंडार। ये आंकड़े पर मैं इसलिए जोर दे रहा हूं, कई तरह के अभी विवाद इससे उभरने वाले। हालांकि कई लोगों का मानना है कि नहीं, इतना भंडार नहीं है, अर्थात यह जो आंकड़ों का जी बात की जा रही है, सऊदी अरब कह रहा है कि उसके पास 266 जो है कि अरब, जो है कि अरब बैरल जो है कि क्या है, तेल का भंडार है, इसकी विश्वसनीयता पर प्रश्न उठते रहे हैं। अगर, अगर हम मान भी लेते हैं कि सऊदी अरब के पास 266 अरब बैरल जो है कि तेल का भंडार है, तो भी वर्तमान समय में वह लगभग प्रतिदिन औसतन 1.2 करोड़ बैरल प्रतिदिन क्या करता है, उत्पादन करता है। और इस अनुमान के अनुसार सऊदी अरब का जो तेल भंडार है अगले 70 साल में क्या हो जाएगा, समाप्त हो जाएगा। अर्थात आने वाले 70 साल में जो है कि सऊदी अरब का जो मेन सोर्स है वह क्या हो जाएगा, खत्म हो जाएगा। वहीं इस रिपोर्ट के अनुसार 2016 की रिपोर्ट के अनुसार, ये जो 2016 में ये रिपोर्ट आई थी उसके अनुसार सऊदी अरब 94 बैरल्स का जो है कि उपयोग कर चुका है, अर्थात उसका बेच चुका है। और लेकिन फिर भी सऊदी अरब क्या कह रहा है, उसका जो अनुमानित भंडार है वह 260 से लेकर 265 या 266 अरब बैरल्स है, जिस पर विश्वास नहीं किया जा सकता। इनका कहना है कि 1970 के दशक में यहाँ पर क्या किया गया था, तेल की खोज की गई थी और उसी समय अधिकांश तेल की खोज की गई थी और उस समय भी लगभग यही अनुमान किया गया था कि 266 से लेकर 267 अरब जो है कि बैरल यहाँ पर तेल की उपस्थिति है। और ये कहा जा रहा है कि 2016 की हमारी ही रिपोर्ट बताती है, इस रिपोर्ट के अनुसार ये कहा गया है कि 94 बैरल अरब बैरल तो अभी तक जो है कि सऊदी अरब बेच चुका है, तो उसके पास जो भंडार होना चाहिए वह इतना नहीं होना चाहिए, उसके पास 170 से लेकर 180 अरब बैरल तक ही होना चाहिए। लेकिन अभी तक जो आधिकारिक आंकड़े सऊदी अरब देता है उसके अनुसार इतना है। तो इसके पीछे दो संभावना बनती है। पहला तो यह है कि सऊदी अरबिया ने या तो क्या किया, नए तेल की खोज कर लिया है, या फिर क्या किया है, वह झूठ बोल रहा है। अब नए तेल की खोज और झूठ बोलने की बात कहां से आई? बात यहां पर आई कि दरअसल आखिर सऊदी अरबिया कहीं ऐसा तो नहीं है कि अपनी अर्थव्यवस्था, अपने रिसोर्स को बढ़ा चढ़ाकर दिखा रहा है जिससे वहां पर निवेश ज्यादा आए, और निवेश जब ज्यादा आएगा, पैसा ज्यादा आएगा, तो उसका उपयोग क्या करे, वह अपने विकास में खर्च करे। आप खुद सोचिए कि यदि आपको किसी दूसरे से पैसा लेना है तो आप क्या करेंगे? आप ये कहेंगे कि मेरे पास बिल्कुल पैसा नहीं है, मेरे संसाधन खत्म हो गए, मैं आप अगर मुझे पैसा देंगे तो मैं लौटा नहीं पाऊंगा, ऐसा तो नहीं कहेंगे। आप क्या कहेंगे, नहीं सब कुछ ठीक चल रहा है और आप अगर हमें पैसा देते हैं तो हम आपको टाइम पर चुका पाएंगे। तो दरअसल कई लोगों का मानना है कि सऊदी अरबिया इस समय जो कई प्रकार के कदम उठा रहा है, उन कदमों से कहीं ऐसा ना हो कि उनके लिए पैसा कम हो जाए, इसलिए सऊदी अरबिया हो सकता है झूठ बोल रहा। ये मैं नहीं कह रहा हूं, ये आंकड़े कह रहे हैं, ये जो रिपोर्ट्स कह रहे हैं, ये समीक्षक कह रहे हैं। कुल मिलाकर 1970 के दशक के बाद अभी कोई नए तेल के ठिकाने की खोज नहीं हुई। अगर खोज हुई है तो अच्छी बात है। और यहाँ पर समझ ये थोड़ा सा सस्पेंस इस कारण भी है कि दरअसल है क्या कि अगर तेल के क्षेत्र की खोज भी हुई होगी तो सऊदी अरबिया जरूरी नहीं है कि वो बताए, क्योंकि इसकी जानकारी बहुत कम लोगों के पास होती है। होता यह है कि अगर कोई तेल का नया क्षेत्र जो है कि सऊदी अरबिया ने खोज लिया और उसको बता दिया, तो जो मैंने पूरा जियो दिखाया था, सऊदी अरबिया के अगेंस्ट में भी ईरान से लेकर कई देश हैं जो हमला करते रहते हैं। तो हो सकता है कि सऊदी अरबिया को यह डर हो कि हम अगर अपना नया तेल क्षेत्र बताते हैं तो उस पर किसी देश के द्वारा हमला करके और वहां पर आग लगा दी जाए तो उससे क्या हो जाए, काफी नुकसान होगा। तो दरअसल ये भी कारण हो सकता है, लेकिन हमें समझना है कि दरअसल तेल का गणित है क्या। अभी तक हमने क्या समझा कि सऊदी अरबिया क्या करता है, तेल खूब बेचता है, काफी तेल है और इससे क्या होता है, इसकी अर्थव्यवस्था को गति मिलती है। और जैसा कि हमने बताया कि सऊदी अरब की अर्थव्यवस्था लगभग पूरी तरह तेल के व्यापार पर निर्भर है। इसी कारण तेल की जो कीमतें जब भी कम होती हैं तो इसकी अर्थव्यवस्था पर निगेटिव इंपैक्ट पड़ता है। जैसा कि कोविड नाइन्टीन के दौरान हमने देखा कि जो कच्चे तेल की कीमत थी वो 20 जो है कि डॉलर प्रति बैरल तक आ गई थी, अर्थात काफी कम हो गई थी। और ये हमेशा होता रहता है कि आखिर ऐसा ना हो कि जो इसकी मांग किसी भी कारण से अगर कम हो जाए तो स्वाभाविक है सऊदी अरबिया के जो हित हैं वो प्रभावित होंगे। और सऊदी अरब एक चीज को लेकर और चिंतित है, चिंतित इस वजह से भी है कि अधिकांश देश कह रहे हैं कि किसी देश कह रहे हैं कि 2030 2050 तक आने वाले समय में वह क्या करेंगे, अपने आप को कार्बन न्यूट्रल कर लेंगे। कार्बन न्यूट्रल करने का मतलब है कि वह अपनी अर्थव्यवस्था में तेल अर्थात जीवाश्म ईंधनों का प्रयोग कम करेंगे। अब सोचिए कि जब भी क्या होता है, यहाँ की डिमांड में कमी होगी तो तेल का मूल्य क्या हो जाएगा, कम हो जाएगा। और कोई देश जो सिर्फ तेल पर ही निर्भर है तो उसके पास क्या विकल्प होगा। तो इसीलिए लोग कहा जा रहा है कि सऊदी अरब अपनी अर्थव्यवस्था को लंबे समय से, अर्थात लंबे समय का मतलब यहाँ पांच सात सालों से, पिछले कुछ वर्षों से उसको क्या कर रहा है, वो डाइवर्सिफाई करने का प्रयास कर रहा है, जिससे उसकी अर्थव्यवस्था सिर्फ तेल पर निर्भर ना हो बल्कि अन्य चीजों पर निर्भर हो सके, जिससे अगर भविष्य में कभी भी मांग में कमी आती है तो भी उसकी अर्थव्यवस्था पर निगेटिव इंपैक्ट ना पड़े और उसकी जो ग्रोथ है वह बनी रहे। और इसी के क्रम में जो वर्तमान जो है कि वहां के क्राउन है अर्थात मोहम्मद बिन सलमान, वह वर्ष 2015 में जब सत्ता में आए तो उन्होंने अपना एक विजन प्रस्तुत किया जिसका नाम है विजन 2030, अर्थात वर्ष 2030 तक के लिए उन्होंने कुछ टारगेट। और इन्होंने कहा कि वह अपनी अर्थव्यवस्था को ऐसा बनाएंगे जिससे तेल पर निर्भरता कम हो सके। तो लोगों ने पूछा क्या करोगे आप, तो इन्होंने कहा वर्ष 2017 में कि हम क्या करेंगे, लगभग 500, सऊदी अरब ने कहा लगभग 500 बिलियन डॉलर की लागत से हम एक मेगा सिटी बनाएंगे जिसका नाम होगा NEOM, और इसको इस रूप में बनाया जाएगा जहां से हम फ्यूचर की वह सुविधाएं दे सकेंगे, हम उस प्रकार के उत्पाद बना सकेंगे जिनकी भविष्य में क्या होगी, मांग होगी। प्रश्न आएगा भविष्य में कैसी मांग होगी, तो भविष्य में मांग होगी रोबोट की, भविष्य में मांग होगी आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस की, भविष्य में मांग होगी ऐसे जो है कि यातायात के साधनों की, ऐसे जो है कि घरेलू साधनों की जो कि काफी अभी आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस पर काम करें जो कि अभी अस्तित्व में नहीं है। तो इनसे पूछा गया कि ठीक है, आप बात तो बहुत अच्छी कर रहे हैं कि आप क्या करेंगे, एक सिटी बनाएंगे जहां पर सुपर कंप्यूटर से लेकर रोबोट से लेकर आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस से लेकर उन सभी चीजों का आप उत्पादन करेंगे जिनका उत्पादन जो है कि अभी नहीं होता, कहीं पर भी नहीं होता। अगर आप जापान से लेकर दक्षिण कोरिया का कुछ नाम लेंगे तो सीमित उत्पादन होता है, इनका एक पूरा ऐसा मार्केट के रूप में बहुत ज्यादा मैन्युफैक्चरिंग नहीं होता। तो इन्होंने कहा कि ठीक है, आप इनका उत्पादन तो करेंगे, लेकिन इसके लिए आपके पास संसाधन कहां से, ना तो आपके पास इतना साइंस का विकास हुआ है और ना ही इतना आपके पास पैसा है। तो इन्होंने कहा कि हम ये जो सिटी बनाएंगे ना, इस सिटी में क्या करेंगे, ऐसी सुविधाएं देंगे जिससे विश्व के जितने अच्छे अच्छे साइंटिस्ट हैं, विश्व के जितने इंटेलेक्चुअल हैं, इंटेलेक्चुअल का मतलब यहां पर यह नहीं है कि जो राइट विंग्स और जो है कि लेफ्ट विंग में जो है कि बात करें वो नहीं, इंटेलेक्चुअल का यहां पर मतलब यह है कि जो लोग क्या कर सके, अपनी इनोवेशन, अपनी टेक्नोलॉजी से भविष्य को बदल सकते हैं, ऐसे लोगों को यह बुलाएंगे और इनको एक प्लेटफॉर्म, अ, देंगे। और यहां से क्या करेंगे, जब इन चीजों का इस प्रकार की सर्विसेज आगे बढ़ने लगेंगे तो भविष्य में इनकी अर्थव्यवस्था में भी क्या होगा, एक ऐसे उत्पाद बनकर आएंगे जिनके भविष्य में मांग होगी। जैसे कि इंडिया ने क्या किया है, अपने IT sector या हार्डवेयर के सेक्टर को काफी अच्छा मजबूत किया है। ठीक सऊदी अरब ने सोचा कि आज से 15-20 साल बाद किस चीज की डिमांड होगी और उसी चीज पर यह काम कर रहे हैं। तो आप समझते हैं थोड़ा सा इस सिटी के विषय में जिसको इन्होंने बनाने का जो है कि प्रस्ताव रखा। तो NEOM जो है कि दो शब्दों से मिलकर बना है। इसमें पहला जो शब्द है नियो है, जो कि एक ग्रीक शब्द है जिसका अर्थ होता है नया, अर्थात कि ऐसा शहर जो नया। और यहां पर जो एम है, यहां यह लिया गया है अरबी शब्द मुस्तकबल की जो है कि संक्षिप्त रूप है। मुस्तकबल का मतलब होता है कि भविष्य, अर्थात फ्यूचर। तो अब देखिए यहां पर एम क्या डिनोट कर रहा है, फ्यूचर को, और न्यू क्या कर रहा है, न्यू को डिनोट कर रहा है। अर्थात ऐसा शहर जो कि बनाया जाएगा भविष्य को ध्यान में रखते हुए, उसको नाम दिया गया है NEOM। इसका जो क्षेत्रफल होगा वो लगभग 26,500 वर्ग किलोमीटर होगा और आकार में देखें तो लगभग बेल्जियम जो देश है उसके बराबर होगा। यह शहर सऊदी अरब के बिल्कुल पश्चिम में लाल सागर के किनारे पर होगा, जहां पर हमने इसकी लोकेशन दिखाएगा दिखाया था आपको। यह शहर इस प्रकार से बनाया जा रहा है ताकि मध्य पूर्व के जो रणनीतिक महत्व है उसका भी उपयोग किया जा सके। और सऊदी अरब का कहना है कि हमने इस लोकेशन को इसलिए चुना है ताकि यहां से किसी भी देश तक 8 घंटे में जो है कि पहुंचा जा सके। अर्थात हम यहां पर एयर कनेक्टिविटी ऐसी रखेंगे जिससे विश्व के जितनी भी सेवाएं हैं, उत्पाद हैं, हम उनको यहाँ से ट्रांसपोर्ट कर सकें, क्योंकि इसकी लोकेशन देखेंगे तो लगभग मध्य भाग में आप अमेरिका से लेकर कहीं भी पहुंचना चाहेंगे 8 घंटे की कनेक्टिविटी, डायरेक्ट कनेक्टिविटी आपको मिलेगी और इसका प्रयास जो है कि NEOM शहर में किया जाएगा। ये जो शहर होगा कार्बन न्यूट्रल होगा, भविष्य का शहर है, स्वाभाविक है क्या होगा, कार्बन न्यूट्रल होगा और यहाँ पर दुनिया की सबसे बेहतरीन तकनीकी होगी और यहाँ पर जो ऊर्जा होगी वह यहाँ की जीवाश्म ऊर्जा नहीं होगी बल्कि नवीकरणीय ऊर्जा होगी, अर्थात सोलर एनर्जी हो सकता है, विंड एनर्जी हो सकता है, कोई और फॉर्म हो सकता है, लेकिन यहाँ पर फ्यूल जो हमारे पास पेट्रोल और डीजल है उसका प्रयोग नहीं किया जाएगा। ये जो शहर होगा इसमें आपको हाइपरलूप ट्रेनें देखने को मिलेंगे। हाइपरलूप ट्रेनें हैं जिसको आप जानते हैं, उनको क्या किया जाता है कि जैसे अभी जो ट्रेन चलती है वो ट्रैक पे चलती है, तो उसमें क्या होता है, हवा लगता है पटरी पर जो है कि उसको घर्षण होता है, और जो हाइपरलूप ट्रेन होती है एक वैक्यूम में चलाई जाती हैं, तो इसमें इसका चलाया जाएगा। यहाँ पर जो एयर वाईफाई होगा, अर्थात आपको कोई कनेक्शन लेने की जरूरत नहीं है, आप जहां भी जाएंगे आपको हो सकता है काफी ज्यादा इवन जो है कि हो सकता है कई जीबीपीएस की आपको स्पीड यहां पर मिलेगी। साथ ही साथ यहां पर जो मानवीय स्वास्थ्य का जो स्तर भविष्य में बन सकता है उसका विकास किया जाएगा। यहाँ के जो परिवहन के साधन हैं उनमें इस प्रकार का समायोजन किया जाएगा कि कोई व्यक्ति यदि बाई रोड जाना चाहता है तो भी उसका समय काफी कम लगे, अगर पैदल चलना चाहता है तो भी उसको ये ना लगे कि पीछे से कोई गाड़ी का हॉर्न बज रहा है। और यहाँ पर आपको ये जो है कि विश्व स्तरीय ऑनलाइन एजुकेशन स्थापित किया जाएगा और यह सब इसलिए किया जाएगा ताकि यहाँ के मानवीय संसाधनों की स्किल का उपयोग किया जा सके और बेहतर जो है कि ब्रेन को लाया जा सके। यहाँ पर सोचिए रोबोट डायनासोर होंगे, जो डायनासोर का अस्तित्व आप पढ़ते आए हैं वो आपको डायनासोर चलते हुए मिलेंगे। यहाँ पर आर्टिफिशियल मून बनाया जाएगा, क्लाउड सीडिंग की व्यवस्था की जाएगी, आर्टिफिशियल रेन की जाएगी, यहाँ पर फ्लाइंग कार होगी, अर्थात जो आपने मूवी वगैरह में देखा होगा कारें उड़ती हैं, इस प्रकार की व्यवस्था के अनुसार इस शहर को डिजाइन किया जा रहा है। यहाँ पर जो है कि हर तरीके से प्रयास ये किया जाएगा कि जो लोगों के आकर्षण, जिसमें टेक्नोलॉजी जितनी यूज हो सकती है उसका यूज किया जाएगा और आपके जीवन को काफी आनंददायक और जो है कि सुविधाजनक बनाया जाएगा। सऊदी अरब ने इसके लिए कुछ कंपनियों का से जो है कि जो विश्व स्तर की कंपनियां हैं इनका यह सहयोग ले रही है और इसके पूरे रोड मैप पर काम कर रही है और सऊदी अरब के जो प्रिंस हैं खुद इस काम की निगरानी कर रहे हैं। NEOM को अलग पहचान और सर्वोच्चता देने के लिए इसको अत्यधिक स्वायत्तता दी जाएगी, अर्थात इसके जो कानून होंगे वह सऊदी अरब के कानून नहीं होंगे, बल्कि इनकी जो अपनी क्या होगी, इनका जुडिशियल सिस्टम होगा, अपना टैक्स सिस्टम होगा और दुनिया के सबसे जो होनहार लोगों का आ, के लिए एक शहर हो सकता है, उसका एक प्रमुख आकर्षक शहर इनका बनाया जाएगा। और ये सब इसलिए किया जाएगा ताकि यहाँ पर ऐसी जो है कि सुविधाओं का विकास हो सके, जैसे कि आपने सुना होगा कि लोग कहते हैं कि बुर्ज खलीफा जाना है तो उसका एक इंपॉर्टेंस है, उसके आधार पर कई तरह के व्यापार होते हैं। चाहे आप किसी प्रकार का समिट ले लीजिए, किसी प्रकार की विश्व स्तरीय की मीटिंग ले लीजिए, कोई एक्सपो ले लीजिए, तो ऐसी ही सभी सेवाएँ जो भविष्य में बन सकती हैं उनका विकास, उनकी संभावना NEOM में की जा रही। ये आधुनिक होने के साथ साथ प्रोग्रेसिव होगा ताकि किसी भी प्रकार की धार्मिक रुकावटें ना आए। अर्थात ऐसा ना हो कि जैसे ही कोई जो है कि यहाँ पर इनोवेशन होता है तो कोई फतवा जारी कर दे, इन सभी चीजों को यहाँ से दूर रखा गया है। यह जो शहर है, इस शहर के विकास के लिए एक कंपनी बनाया गया है जिसका नाम ही जो NEOM कंपनी है, अर्थात शहर के नाम पर ही बनाया गया। यह शहर अभी पूरी तरह से बनकर तैयार नहीं हुआ है, लेकिन आधिकारिक प्रयोग इसका होने लगा है, कुछ क्षेत्र डेवलप होने लगेंगे। और यहाँ पर हाल ही में बताया जा रहा है कि अमेरिका के साथ मीटिंग हुई, इजराइल के साथ भी मीटिंग हुई, हालाँकि उसको मना किया जा रहा है, मतलब वहाँ के सऊदी अरब के लोग कह रहे हैं नहीं ऐसी कोई मीटिंग नहीं, हाँ लेकिन मीटिंग हुई। तो इस प्रकार की चीजें हो रही हैं। यहाँ पर ये जो शहर होगा एक मिलियन की आबादी लगभग के लिए शहर बनाया जाएगा और इसकी विशेषता ये होगी कि यहाँ पर जो रोबोट होंगे वह रोबोट आपको चलते फिरते हर जगह जो सर्विस चाहिए आपको देखने को यहाँ पर मिल जाएगा। कुल मिलाकर इसका तकनीकी का सबसे एडवांस रूप यहाँ पर प्रयोग किया जाने वाला है और यह शहर पाँच से छह साल में बनकर तैयार हो जाएगा। अब देखिए जो NEOM प्रोजेक्ट है ये इससे क्या होगा, न सिर्फ यहाँ पर कई प्रकार की सेवाओं का उत्पादन जो है कि सऊदी अरब कर सकेगा, इससे क्या होगा उसकी जो अर्थव्यवस्था है वह डाइवर्सिफाई होगी और इससे क्या होगा यहाँ पर रोजगार का भी सृजन होगा, अर्थात यहाँ पर बड़ी-बड़ी कंपनियाँ आएँगी, अपनी कंपनी खोलेंगी, रोजगार यहाँ के लोगों को मिलेगा, यहाँ के लोग टेक्नोलॉजी में एडवांसमेंट आएगा, स्किल का जो है कि इन्हेंसमेंट होगा, कई तरह की चीजें आएँगे। अब इसी बीच क्या हुआ, ये प्रोजेक्ट 2017 से चल रहा था, इसी में कोरोना महामारी आ गई और लोगों को लगा कि ये जो है कि प्रोजेक्ट अब पूरा नहीं हो पाएगा, समाप्त हो जाएगा। ये सब अभी चल ही रहा था कि सऊदी अरब के जो है कि सलमान ने क्या किया है कि एक प्रोजेक्ट द लाइन को भी इसी में जोड़ दिया है। जो NEOM प्रोजेक्ट था उसी में क्या कर दिया गया है, द लाइन को भी जोड़ दिया गया। और ये जो शहर होगा द लाइन, इसका जो मैंने आपको क्रॉस बनाकर दिखाया, अर्थात जो पूर्वी और पश्चिमी एक लाइन के सहारे मैंने दिखाया कि एक शहर बनाया जाएगा, यहाँ पर ना तो आपको जमीन पर चलती हुई गाड़ियाँ दिखाई देंगी, ना जमीन पर आपको सड़क दिखाई देगी और ना यहाँ पर जो है कि कार्बन का उत्सर्जन होगा। प्रश्न आएगा फिर कैसे होगा, तो दरअसल आप देखिए मेट्रो को आप समझ सकते हैं कि दिल्ली में आप देखते हैं कि कई जगह मेट्रो आपको अंडरग्राउंड चलती हुई दिखाई देती है, आपके घर के नीचे से भी अगर मेट्रो जा रही है आपको पता नहीं है। तो दरअसल यहाँ पर क्या है, जो सरफेस है ना उसकी, उसको बचाने के लिए क्या किया है, अंडरग्राउंड कई तरह की जो है कि व्यवस्थाएँ की जाएँगी। अर्थात यहाँ पर भी टेक्नोलॉजी का सबसे व्यापक रूप होने, अर्थात आप चलेंगे और आप सोचेंगे कि आपको कोई सड़क दिखाई दे जाए जिस पर गाड़ी चल रही हो, नहीं दिखाई देगा। और हो सकता है जो मैंने NEOM में बताया कि जो ऊपर चलती हुई कारें हैं वो दिखाई दे, हाइपरलूप की जो कारें हैं वो दिखाई दें, या फिर ज़मीन के अंदर जो कारें चलती हैं वो दिखाई दे। यहाँ पर जो सर्विस प्रदान किया जाएगा तो कुछ ऐसा हो सकता है कि वह क्या हो कि आपके जो भी सप्लाई हो रही हो अंदर अंदर हो, कुछ इस प्रकार का। अभी क्या क्या है इसमें बहुत कुछ घोषणा नहीं हुई है। मोहम्मद बिन सलमान ने कहा है कि NEOM के निदेशक मंडल के अध्यक्ष के रूप में मैं आपके सामने the line शहर प्रस्तुत करता हूं, जो सऊदी अरब के पूर्व और पश्चिमी भाग को जोड़ेगा। और यह जो है कि 170 किलोमीटर की लंबाई में सीधी रेखा में बनने वाला शहर होगा, इसलिए इसको नाम दिया गया है the line. शहर के एक छोर से दूसरे छोर तक पहुंचने में आपको मात्र और मात्र क्या लगेगा, 20 मिनट लगेगा। स्वाभाविक है, जब सड़क नहीं है, गाड़ियां नहीं है, तो कुछ तो व्यवस्था होगा, और वो क्या होगा 20 मिनट में, तो अधिक संभावना है कि हाइपरलूप ट्रेन वगैरह का कुछ ऐसा यहाँ पे कॉन्सेप्ट लाया। इस शहर को बनाने में लगभग 200 बिलियन डॉलर अर्थात 14.7 लाख करोड़ रुपए खर्च किए जाने की संभावना है। क्योंकि यहाँ पर सड़कों का जाल नहीं होगा, काफी स्पेस होगा, इसलिए स्कूल, अस्पताल, पार्क से लेकर पर्यावरण, अर्थात आपको यहाँ पर यह जो डेजर्ट वाला एरिया है यहाँ पर भी ढेर सारा आपको जो है कि हरियाली देखने को मिलेगी। I hope आप समझ पाए होंगे क्यों कहा जा रहा है इनको सपनों का शहर। अब बात करते हैं सैंड बोआ के विषय में। हाल ही में एक अध्ययन में पाया गया है कि भारत में पिछले कुछ दिनों से सैंड बोआ का जो अवैध व्यापार है काफ़ी बढ़ा है। विशेषज्ञों का कहना है कि भारत में पिछले कुछ दिनों से सैंड बोआ का जो अवैध व्यापार है ये इस वजह से बढ़ गया है क्योंकि इसका जो डिमांड है वो काफ़ी बढ़ा है, और इसकी वजह से यह जो सांप है जिसको आप देख सकते हैं, यह सैंड बोआ जिसको आप दो मुंह वाला सांप कहते हैं, ये विलुप्ति की कगार पर पहुंचने का खतरा इसका बढ़ गया। विलुप्ति कगार पर नहीं, कई क्षेत्रों में आम होता है, आपको देखने को मिल जाएगा। कहना है कई विशेषज्ञों का कि ये वन्य जीवों पर व्यापार पर प्रतिबंध के बावजूद आंध्र प्रदेश सहित देश के कई हिस्सों में दुर्लभ जीवों का जो कि भूमिगत कारोबार बेरोक टोक जारी है, जिससे जैव विविधता को क्षति पहुंच रही है, और इसी में सैंड बोआ का भी नाम अब जुड़ गया है। सैंड बोआ आपको पता है एक दुर्लभ सांप है और इसे रेड सैंड बोआ सांप या रेड सैंड बोआ स्नेक भी कहा जाता है। भारत के कुछ क्षेत्रों को छोड़कर लगभग ये हर जगह पाया जाता है। भारत में स्थानीय स्तर पर सैंड बोआ को दो मुंह वाला सांप भी कहा जाता है और इसका जो वैज्ञानिक नाम है वह है एरेक्स जॉनी। इसका अंतरा जो है कि वैज्ञानिक नाम है, आपसे पूछा जा सकता है एरेक्स जॉनी क्या है, तो ध्यान रखिएगा। अंतर्राष्ट्रीय बाजार में सैंड बोआ का जो कीमत काफ़ी ज़्यादा है और इसी की वजह से अवैध व्यापार होता है। इसका जो प्रयोग होता है कई प्रकार की दवाओं में और सौंदर्य प्रसाधन के कार्यों में होता है, और वहीं कुछ लोगों का कहना है कि इसका जो प्रयोग है वह जादू टोनों में भी होता है। तो इन सभी कारणों से क्या हो रहा है, इसका व्यापार हो रहा है। अन्य सांपों की तरह सैंड बोआ भी मांसाहारी होते हैं और अधिकतर चूहे, छिपकली, मेढक, खरगोश आदि को ही अपना शिकार बनाते हैं। तो प्रश्न आएगा क्या इनका संरक्षण नहीं किया जा रहा है? तो भारत में सैंड बोआ को वन्य जीव संरक्षण अधिनियम उन्नीस के तहत संरक्षण प्राप्त है और साथ ही साथ जो है कि इसकी अनुसूची फोर के तहत सैंड बोआ को सूचीबद्ध किया गया है और इसको पकड़ना या इसका व्यापार करना पहले से ही कानूनी तौर पे अपराध है, बावजूद ऐसा हो रहा है तो ये क्या है, चिंताजनक है। अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर सैंड बोआ को साइट्स, साइट्स जो है उसकी परिशिष्ट सेकेंड में शामिल किया गया है। अब ये जो साइट्स है थोड़ा सा इसके विषय में भी आप समझ लीजिए कि साइट्स जो है कि वह क्या है, वन्य जीव और वनस्पतियों के लुप्त प्राय प्रजातियों के, प्रजातियों हेतु अंतर्राष्ट्रीय व्यापार पर कन्वेंशन है। इंग्लिश इसको जो लिखा है इसी का शॉर्ट फॉर्म है साइट्स। और ये क्या है कि बहुत देशों के बीच एक बहुपक्षीय संधि की गई है जिससे क्या हो, इस प्रकार के जीवों के व्यापार को रोका जा सके, अंतर्राष्ट्रीय संरक्षण और सहयोग को बढ़ावा दिया जा सके। इसके माध्यम से वन्य जीवों वनस्पतियों की संकटापन्न जो प्रजातियां हैं इनके अवैध अंतर्राष्ट्रीय व्यापार को रोका जाता है। ये जो बहुपक्षीय संधि है एक जुलाई उन्नीस सौ पचहत्तर से लागू है और वर्तमान में साइट्स के जो मेंबर हैं वन एट्टी थ्री हैं। I hope आप समझ पाए होंगे कि सैंड बोआ क्यों चर्चा में बना हुआ। अब हम बात करेंगे अपने तीसरे टॉपिक पासपोर्ट के विषय में। तो देखिए पासपोर्ट क्या होता है, किसी राष्ट्रीय सरकार द्वारा जारी दस्तावेज होता है, सामान्य शब्दों में कहें। जैसे कि आपने भी अगर पासपोर्ट के लिए अप्लाई किया होगा तो आपको पता चला होगा कि आपको एक जो है कि डॉक्यूमेंट मिलता है और वह डॉक्यूमेंट किसके द्वारा जारी किया गया, आपके राष्ट्रीय सरकार के द्वारा जारी किया गया। और यह जो डॉक्यूमेंट है यह क्या करता है, आपको वैधता प्रदान करता है कि आप उसके आधार पर अंतर्राष्ट्रीय यात्रा कर सकते हैं। और इसमें क्या होता है, धारक की पहचान होती है, अर्थात जैसे मेरे पास है तो मेरी पहचान होगी, आपके पास है तो आपकी पहचान, और साथ ही साथ राष्ट्रीयता की पहचान होती है कि कोई व्यक्ति किस देश का है। अर्थात अगर मेरे पास जो है कि इंडिया का पासपोर्ट है तो इसका मतलब यह है कि मुझे इंडिया के नाम पर किसी देश में क्या हो सकता, प्रवेश मिल सकता। अब पासपोर्ट तो हमारे पास, आपके पास और विश्व में अधिकांश लोगों के पास है, लेकिन जो पासपोर्ट है इनकी भी अपनी एक मजबूती होती है। प्रश्न आएगा इस मजबूती का मतलब क्या है, तो देखिए होता क्या है कि अगर कोई पासपोर्ट ऐसा है जिसके आधार पर वह व्यक्ति कई देशों में जो है कि बिना वीजा के प्रवेश पा सकता है तो वह पासपोर्ट काफी मजबूत हो। जैसे कि हम उदाहरण लेते हैं जापान का। तो जापान का अगर कोई व्यक्ति है, उसका एक दिन मन किया कि हमें इंडिया जाना है, तुरंत वो फ्लाइट पकड़ा, इंडिया आ गया। तो इंडिया में उससे ये नहीं पूछा जाएगा कि आपके पास तो वीजा ही नहीं है। वो कहेगा नहीं, मुझे बिना वीजा के जो है कि अनुमति मिली हुई है, इसलिए मैं आ सकता हूं। अगले दिन उसका मन किया कि ठीक है इंडिया घूम लिए, अब हमें अमेरिका जाना है। वो दूसरे दिन फ्लाइट पकड़ के अमेरिका जाएगा और वहां पर भी उसको प्रवेश मिल जाएगा। तो ये क्या बता रहा हूं, कैसे कर पा रहा है? दरअसल उसके पास अंतर्राष्ट्रीय यात्रा के लिए जो डॉक्यूमेंट है वह क्या है, पासपोर्ट है, और किसका है, वो जापान का।
और जापान ने क्या किया है कि अधिकांश देशों में अपनी इमेज ऐसी बनाई है जिससे उसके यहाँ से कोई व्यक्ति आता है तो तुरंत उसको प्रवेश दे दिया जाता है, उसको वीजा की अनुमति नहीं है। जैसे कि मान लेते हैं हम और आप जो है कि हमको लगा एक दिन हम लोगों को यूएसए जाना है, लेकिन हम लोगों ने सोचा तो हम लोगों को अब अप्लाई करना होगा कि हमें यूएसए जाना है। यूएसए वाला फिर अथॉरिटी पूछेगा किस लिए जाना, तो हम लोग कह देंगे कि आपके जो है कि अलास्का वाले क्षेत्र में हमें घूमने का मन कर रहा है, तो ठीक है, फिर उसके बाद जो है कि हो सकता है टूरिस्ट जो है कि वीजा हम लोगों को वह प्रदान करे। ठीक यही चीज हर चीज पर लागू होती है, अर्थात हर व्यक्ति पर हमारे यहाँ के लागू होती है। लेकिन हो सकता है कि जापान के व्यक्ति से ना पूछा जाए, जापान का व्यक्ति अप्लाई भी नहीं करेगा, डायरेक्ट यूएसए पहुंच जाएगा। तो इसको बोलते हैं कि बिना वीजा के किसी देश में प्रवेश लेना। तो जिस देश का वीजा बिना, जिस देश का जो पासपोर्ट है वह बिना वीजा के अधिक देशों में प्रवेश करने की क्षमता रखता है, वह पासपोर्ट उतना ही क्या होगा, मजबूत होगा। आसान शब्दों में समझिए कि जापान का एक व्यक्ति यदि वह 190 देशों में बिना वीजा का प्रवेश कर रहा है तो इसका मतलब क्या है, जापान का पासपोर्ट मजबूत है। वहीं अगर हम कहें अफगानिस्तान का व्यक्ति बिना वीजा के मात्र 10 देशों में प्रवेश कर पा रहा है तो यहाँ का जो पासपोर्ट है वो क्या है, कमजोर है। अर्थात पासपोर्ट की मजबूती का संबंध यह है कि बिना वीजा के वह जो पासपोर्ट वाला देश है उसके देश के नागरिकों को कितने देशों में प्रवेश की अनुमति है, इसी के आधार पर तय होता है कि वो वीजा कितना मजबूत है। स्वाभाविक है नागरिकों या पर्यटकों का व्यवहार जितना अच्छा होगा, अधिकांश लोग चाहेंगे कि यहाँ के लोग आते हैं। जैसे जापान के संदर्भ में, जापान के संदर्भ में पूरे विश्व में एक छवि है कि यहाँ के लोग अच्छे होते हैं, ये किसी चीज़ को नुकसान नहीं पहुंचाते, लड़ाई झगड़ा नहीं करते, शराब पी के इधर उधर नहीं घूमते या कुछ ऐसे अप्रिय व्यवहार नहीं करते जिससे हमें दिक्कत। तो वहाँ के लोगों को अधिकांश देशों ने कह रखा है कि आप तो बस हमारे यहाँ आ जाओ, आपको किसी प्रकार की वीजा की जरूरत नहीं है। स्वाभाविक है कि जापान के लोगों ने हमेशा क्या किया है, अपने देश की वैल्यू को बचा कर रखा है और उसको हमेशा मजबूत करने। इसलिए आप देखते हो कोई जापानी व्यक्ति जो है कि आपको ऐसा नहीं होगा कि उसने पिज्जा बर्गर समथिंग जो कुछ भी खाया और उसको रोड पर फेंक दे, वो बाकायदा उसको डस्टबिन में डालेगा। कई बार यह देखा गया है कि जो जापान के लोग हैं वह अगर कहीं उनको कूड़ा करकट मिल जाता है, कुछ सफाई वगैरह वह कर सकते हैं तो कर देते हैं। तो पहला तो यह है कि आखिर उनके जो भी नागरिक हैं, पर्यटक हैं उन देशों के, उनका व्यवहार कैसा है। दूसरा, देश की विदेशी संबंध भी कैसे हैं। जैसे कि मान लेते हैं कि कोई देश है, हमेशा हर देश से लड़ता रहता है, जैसा कि पाकिस्तान के संदर्भ में ले लें तो पाकिस्तान का जो विदेशी संबंध है बहुत अच्छा नहीं है, तो स्वाभाविक है उसकी जो पासपोर्ट का भी जो महत्व होगा कम होगा, क्योंकि बहुत से देश कहेंगे कि अगर आप पाकिस्तान से आ रहे हो तो आपको वीजा लेकर ही आना होगा। तो इसी के आधार पर देश की मजबूती तय होती है। जैसे कि अभी एक रैंकिंग जारी की गई है, इसमें जापान के देश, जापान के लगभग जो है कि जापान के लोगों को एक सौ इक्यानवे देशों में बिना वीजा की अनुमति है। सिंगापुर में के लोगों को 190 देशों में, दक्षिण कोरिया और जर्मनी के लोगों को 189 देशों में बिना वीजा की अनुमति है। भारत को देखा जाए तो जो है कि 58 कंट्रीज में बिना वीजा के हम लोग क्या कर सकते हैं, जा सकते हैं। तो इस तरह से भारत की जो पोजीशन है पासपोर्ट की मजबूती के पॉइंट ऑफ व्यू से वह 85 है। दक्षिण कोरिया का जो है वह आपका दक्षिण कोरिया और जर्मनी का थर्ड पोजीशन है और सेकेंड पोजीशन है सिंगापुर का और फर्स्ट पे है आपका जापान। नो डाउट जापान का जो हमने उदाहरण लिया था इसी वजह से लिया था। वहीं जो आ, चाइना का पोजीशन है वो सत्तरवां पोजीशन है, सत्तर स्थान पर है और इसको मिला हुआ 75 कंट्रीज में आ, बिना वीजा की अनुमति मिली हुई है। पाकिस्तान को का बत्तीस देशों में बिना वीजा की अनुमति मिली हुई है और इसकी जो रैंक है 107 है। I hope आप समझ पाए होंगे। अब थोड़ा सा मिनट से मैं परिचित करवा दूं। हाल ही में हेनले पासपोर्ट इंडेक्स को दुनिया में सबसे दमदार पासपोर्ट देशों की सूची में तीन स्थान पर खिसक कर भारत का जो स्थान हो गया है वो एट्टी फिफ्थ हो गया है, पिचासवें स्थान हो गया है। उल्लेखनीय है कि पिछले छह वर्षों में हेनले एंड जो है कि पार्टनर्स द्वारा जो है कि प्रतिवर्ष ये जो पासपोर्ट रैंकिंग है, इंडेक्स है, इसको जारी किया जाता है। अब ये जो इनके पास आंकड़े होते हैं ये कहाँ से आते हैं? जो हेनले पासपोर्ट इंडेक्स तैयार करने के लिए जो आंकड़े होते हैं, इंटरनेशनल ट्रांसपोर्ट एसोसिएशन के आंकड़ों के आधार पर प्रतिवर्ष जो है कि क्या किया जाता है, यह इंडेक्स जारी किया जाता है। अब ये जो इंडेक्स है इसमें देशों की रैंकिंग का निर्धारण इस आधार पर किया जाता है कि पासपोर्ट धारक को बिना वीजा कितने देशों में प्रवेश मिल सकता है, जैसा कि मैंने स्टार्टिंग में आपको बताया। तो अब देखिए इस जो अभी 2021 का इंडेक्स है इसमें जो शीर्ष देश हैं वह शीर्ष देश जो है कि एशियाई देश आपको देखने को मिलेंगे। जैसा कि जापान के संदर्भ में आपको दिखाया गया है कि 191 जो है कि देशों में बिना जो है कि वीजा की अनुमति है। सिंगापुर का दिखाया गया है 190 देशों में, ठीक इसी तरह से अन्य देशों का दिखाया गया है। अफगानिस्तान अंतिम स्थान पर है, 110वें स्थान पर इसको दिया गया है। और अगर भारत का जो बात करें तो भारत की जो परफॉर्मेंस है पिछले वर्ष इस में हमारा जो पोजीशन था वो बयासीवें था और इस तरह से तीन रैंक का हम लोगों को नुकसान हुआ है। भारत के साथ जो तजाकिस्तान है वो भी एट्टी फिफ्थ पोजीशन पर है। और अगर पड़ोसी देशों में आप तुलना करना चाहें तो ये आपके पास पूरा जो है कि पीडीएफ है, आप इसको पढ़ लीजिएगा, ध्यान रख लीजिएगा और इसके आधार पर आपको पूरे डेटा मिल जाएंगे। I hope आप समझ पाए होंगे कि पासपोर्ट की मजबूती का क्या संबंध है। इस वीडियो में इतना ही। Thank you so much.